हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Standard 9th Mathematics 1 algebra का चैप्टर 4, जिसका नाम है Ratio and Proportion. हमने इसके चार प्रैक्टिस सेट ऑलरेडी कर दिए हैं। अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो यहाँ पे राइट साइड में ऊपर आई के बाजू में उसका लिंक आएगा, वो प्लेलिस्ट में आपको 9th Standard Algebra के सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे, जिसमें मैंने हर एक प्रैक्टिस सेट के हर एक क्वेश्चन का सोल्यूशन अपलोड कर दिया है। आज हम करेंगे Practice Set 4.5, जो कंटिन्यूड Proportion के कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है। तो पहले कंटिन्यूड Proportion क्या होता है वो समझते हैं, फिर इसके क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। कंटिन्यूड Proportion नाम में ही आपको समझ जाता है कि क्या है कंटिन्यूड। जैसे देखो यहाँ पे a upon b दिया है, it is equal to b upon c। ये b यहां से कंटिन्यू होके यहां पे जा रहा है, ठीक है, इसलिए इसको बोलते हैं कंटिन्यूड Proportion. तो आपको ऐसा कहीं पे भी दिखाना a upon b equal to b upon c, तो आप सीधा बोल सकते हो कि यहाँ पे ए बी सी जो है वो, वो कंटिन्यूड Proportion में है। अभी सी पी लिख रहा हूं, बाद में सी पी मत लिखना कहीं पे। सिर्फ ऐसा भी दिया आपको और ये सपोज नहीं दिया, ऐसा दिया तो ये देख के आप बोल सकते हो कि अच्छा A B C continued Proportion में है, तो मतलब ए अपॉन बी, फिर बी जो बीच वाला है ना वो कंटिन्यू होगा बी अपॉन सी, ठीक है। इसको देख के आप ये लिख सकते हो और ऐसा दिया होगा तो उसको देख के ये भी बोल सकते हो। इसमें जो लेटर है ना बी, जिस पे कंटिन्यू हो रहा है Proportion, उसको बोलते हैं ज्योमेट्रिक मीन या फिर मीन प्रोपोर्शनल। ओके, दोनों वर्ड्स में देखो मीन है, तो याद रखना है ये जो बीच में लेटर होता है बी, उसको ज्योमेट्रिक मीन बोलते हैं या मीन प्रोपोर्शनल बोलते हैं। आया समझ में? Let's say मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, फोर अपॉन सिक्स एंड दूसरा है सिक्स अपॉन नाइन। अब ये दोनों इक्वल है, देखो फोर अपॉन सिक्स को आप सिंप्लीफाई करो, टू के टेबल में कट होगा दोनों ना, टू टू ज़ा टू थ्री ज़ा, और सिक्स अपॉन नाइन को सिंप्लीफाई करो, दोनों थ्री के टेबल में कट होगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, दोनों का वैल्यू क्या आ रहा है देखो two upon three, two upon three, इसलिए दोनों तो इक्वल है। बट आप देखेंगे तो फोर अपॉन सिक्स, फिर सिक्स यहाँ पे कंटिन्यू हो रहा है and is equal to six upon nine, तो ये कंटिन्यू हो रहा है ना, तो ये तीनों नंबर कंटिन्यूड Proportion में। आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके चेक करो, ये सिक्स इंटू सिक्स क्या आएगा, सिक्स इंटू सिक्स आ जाएगा सिक्स स्क्वायर, और यहाँ पे नाइन इंटू फोर क्या आएगा, नाइन इंटू फोर आ जाएगा, नाइन इंटू फोर हम लिख सकते हैं, और नाइन इंटू फोर थर्टी सिक्स आएगा ना। तो आपको दिख रहा है इस दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमेशा आपको ऐसे स्क्वायर मिलेगा ना, क्योंकि सेम नंबर। देखो यहाँ पे बी इंटू बी क्या आ जाएगा, आपको बी इंटू बी मिलेगा बी स्क्वायर, और ए इंटू सी क्या आ जाएगा ए सी। तो आप या तो याद रख सकते हो A C equal to B square, या याद रख लो B square equal to A C. जब भी कंटिन्यूड Proportion होगा तब ये जो बीच में नंबर होगा ना, जिसको बोलते हैं ज्योमेट्रिक मीन या मीन प्रोपोर्शनल, उसका स्क्वायर करेंगे ना तो बाकी दोनों नंबर का प्रोडक्ट मिलेगा।
यहाँ पे देख लो, अगर मैंने बोला फोर, सिक्स और नाइन कंटिन्यूड Proportion में है, अगर कंटिन्यूड Proportion में तो उसको कैसे लिखेंगे, फोर अपॉन सिक्स, फिर सिक्स कंटिन्यू होगा सिक्स अपॉन नाइन, दिख रहा है। तो यहाँ पे जो बीच वाला जो नंबर है उसका स्क्वायर कितना है देखो, six square which is thirty six, it is equal to product of first and last. Four into nine कितना आएगा, फोर इंटू नाइन भी आएगा थर्टी सिक्स, देखो इक्वल है ना दोनों। तो B square is equal to A C, ये एक रिलेशन है जो हमको याद रखना है। ओके, समझ में आया कंटिन्यूड Proportion क्या है। अब ये सब साइड में रख दो, सिर्फ इतना सा देखो, ये सब हटा दो। अगर ए बी सी तीनों कंटिन्यूड Proportion में तो आप इनको ऐसे लिख सकते हो, A upon B equal to B upon C, B पे कंटिन्यू हो रहा है दिख रहा है। और ये वाला रिलेशनशिप याद रख लो, अगर कंटिन्यूड Proportion में है तो आप बोल सकते हो B square equal to A C. जो बीच में लेटर ना जिसपे ये कंटिन्यू हो रहा है उसको बोलते हैं ज्योमेट्रिक मीन या मीन प्रोपोर्शनल। ठीक है, चलो ये रिलेशन यूज करके सॉल्व करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन दिया है, which number should be subtracted from twelve, sixteen, twenty one so that resultant numbers are in continued proportion. वो क्या बोल रहा है कि तीन नंबर्स हैं, ये तीन है ना, ये लोग कंटिन्यूड Proportion में नहीं है। ये तीन में से आपको कुछ सब्ट्रैक्ट करना है, एक ही number, which number should be subtracted, तो ये तीनों में से एक नंबर सब्ट्रैक्ट करना है, जिसके बाद जो नंबर्स आएंगे ना वो कंटिन्यूड Proportion में आ जाएंगे। अब हम लोगों को नंबर तो पता नहीं है, तो हम लोग जो भी चीज नहीं पता होती है उसको क्या लेते हैं, एक्स। तो हम लोग ले लेते हैं कि इसमें से एक्स सब्ट्रैक्ट किया, इसमें से भी एक्स सब्ट्रैक्ट किया, इसमें से भी एक्स सब्ट्रैक्ट किया। अब एक्स सब्ट्रैक्ट करने के बाद क्या होना चाहिए, जो नंबर आए, रिजल्टेंट मतलब जो रिजल्ट आए, जो नंबर्स आए वो कंटिन्यूड Proportion में होने चाहिए। तो मैं बोल सकता हूं twelve minus x, sixteen minus x, twenty one minus x are in continued proportion. तो ऐसा लिख सकते हैं, let the number to be subtracted be x. अगर इसमें से एक्स सब्ट्रैक्ट किया तो बन जाएगा ट्वेल्व माइनस एक्स, इसमें से सिक्सटीन माइनस एक्स, इसमें से ट्वेंटी वन माइनस एक्स। तो ये तीनों जो आए नए नंबर्स, ये कंटिन्यूड Proportion में। अगर ये कंटिन्यूड Proportion में है तो हम और क्या बोल सकते हैं, हम बोल सकते हैं देयरफॉर क्या आ जाएगा, twelve minus x upon sixteen minus x. अभी सिक्सटीन माइनस एक्स कंटिन्यू होगा ना, जो बीच वाला है वो वापस सिक्सटीन माइनस एक्स इधर आ जाएगा, is equal to sixteen minus x upon twenty one minus x. Okay, अब ये तो एक इक्वेशन है, इसको सॉल्व करना है। इजीएस्ट मेथड यहाँ पे दिखता है कि इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व करो, लेकिन क्रॉस करोगे ना तो एक्स स्क्वायर आएगा, दिख रहा है। अभी हम लोग ने ये चैप्टर में कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो सीखा ना, अगर मैं डिविडेंडो लगाऊंगा तो न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर में ऊपर डिनोमिनेटर माइनस हो जाएगा ना, तो ये एक्स कट जाएगा।
देखो बच्चों, यहाँ तक कंटिन्यूड Proportion यहाँ पे खत्म हो जाता है। इसके बाद तो आप सिर्फ ये इक्वेशन सॉल्व कर रहे हो। अब इक्वेशन सॉल्व करने के हजारों तरीके है ना। कुछ लोग बोलेंगे अरे x का वैल्यू सब्सटीट्यूट कर करके चेक करेंगे, पहले x इक्वल टू जीरो डालेंगे, फिर वन डालेंगे, टू डालेंगे, थ्री डालेंगे, ऐसे कर करके जिंदगी भर चेक करते रहेंगे, लेकिन आंसर तो हम लेके आएंगे। दूसरे लोग बोलेंगे हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे सीधा, वो भी सही है। और अगर हम यही चैप्टर के कॉन्सेप्ट यूज करें तो हम तो डिविडेंडो भी लगा सकते हैं। डिविडेंडो क्या आता है, न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर है, तो आ जाएगा numerator minus denominator upon denominator. तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, आपको मिलेगा twelve minus x minus of sixteen minus x upon नीचे क्या आ जाएगा सिक्सटीन माइनस एक्स। दिख रहा है, न्यूमरेटर माइनस फिर ये डिनोमिनेटर और नीचे तो डिनोमिनेटर ही। राइट साइड में भी आपको लगाना पड़ेगा डिविडेंडो, तो आपको मिलेगा sixteen minus x minus twenty one minus x upon नीचे क्या आ जाएगा twenty one minus x. Reason क्या लिख देंगे, लिखेंगे बाय डिविडेंडो। ओके, अब हम लोग नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप में देखो न्यूमरेटर में ये ट्वेल्व माइनस एक्स ऐसे ही होगा, ये माइनस अंदर जाएगा तो बन जाएगा माइनस सिक्सटीन, ये माइनस और ये माइनस बन जाएगा प्लस, और उसके बाद क्या है एक्स, और नीचे आएगा सिक्सटीन माइनस एक्स, इधर ये सिक्सटीन माइनस एक्स ऐसे ही रहेगा, फिर माइनस ट्वेंटी वन, फिर ये माइनस जब ये माइनस के साथ जाएगा तो बन जाएगा प्लस, साथ में क्या है वहाँ पे एक्स, तो इधर आ जाएगा एक्स। डिनोमिनेटर में तो कुछ चेंज नहीं किया है, वैसे ही रखा है ट्वेंटी वन माइनस एक्स। इधर से इधर हमने सिर्फ ब्रैकेट खोला है, ठीक है। अब देखो क्या हो रहा है, ये माइनस एक्स के साथ ये प्लस एक्स कैंसिल, यहाँ पे प्लस एक्स के साथ माइनस एक्स कैंसिल, क्या बचा twelve minus sixteen. Twelve minus sixteen क्या होता है, ट्वेल्व माइनस सिक्सटीन होता है माइनस फोर, नीचे क्या है sixteen minus x equal to, यहाँ क्या बचा sixteen minus twenty one, sixteen minus twenty one क्या आ जाएगा minus five upon twenty one minus x. दोनों जगह माइनस है ना, तो कट कर सकते हो, कंफ्यूजन है तो मत करो, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, ठीक है। कट करेंगे तो भी बहुत ईजी हो जाता है, लेकिन नहीं समझता तो हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। अब तो सिंपल हो गया ना, क्रॉस मल्टीप्लाई करने पे क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं आएगा। इधर क्यों नहीं किया क्रॉस मल्टीप्लाई, क्योंकि ये x into x x square देता, उसमें भी कोई टेंशन नहीं है, सॉल्व कर सकते हो उसको भी, लेकिन फैक्टर्स निकालने पड़ेंगे, प्रोडक्ट देखना पड़ेगा, है ना। इससे अच्छा ये करते हैं, तो यहाँ पे देखो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा minus four into twenty one minus x is equal to minus five into sixteen minus x, ऐसे ही होगा ना।
तो यहाँ पे ये minus four into twenty one क्या आ जाएगा, माइनस एटी फोर, फिर ये माइनस इंटू माइनस हो जाएगा प्लस फोर इंटू एक्स मिलेगा फोर एक्स इक्वल टू, यहाँ पे क्या आएगा माइनस फाइव इंटू सिक्सटीन हो जाएगा माइनस एट्टी, फिर माइनस इंटू माइनस हो जाएगा प्लस एंड ये फाइव इंटू एक्स आ जाएगा फाइव एक्स। अब क्या करोगे, ये फाइव एक्स इधर है, ये फोर एक्स को उधर भेज दो और ये माइनस एटी को इधर लेके आओ, तो आपको मिलेगा minus eighty four, minus eighty इधर आ जाएगा तो प्लस एटी बन जाएगा। ये फाइव एक्स इधर, ये फोर एक्स उधर से आएगा तो माइनस फोर एक्स हो जाएगा। देखो यहाँ पे ये फोर एक्स को इधर भेजा, इधर प्लस था तो इधर माइनस, ये माइनस एटी को लेफ्ट साइड भेजा तो माइनस से प्लस बन गया। Minus eighty four plus eighty आ जाएगा minus four, five x minus four x आ जाएगा वन एक्स, जिसको एक्स लिख सकते हो। तो आप बोल सकते हो therefore x is equal to minus four. अब जैसे ही एक्स नेगेटिव आएगा बच्चे सोचेंगे अरे नेगेटिव कैसे हो सकता है, हम लोगों ने बोला है सब्ट्रैक्ट करना है, सब्ट्रैक्ट माइनस फोर करके कैसे आ सकता है। चलो आ सकता है, पहले तो आंसर आपको मिल गया। आप क्या लिखेंगे आंसर, आंसर लिखेंगे minus four should be subtracted from twelve, sixteen and twenty one so that the resultant numbers are in continued proportion. तो यहाँ पे फाइनल आंसर लिख दिया, minus four should be subtracted from twelve, sixteen and twenty one so that the resultant numbers are in continued proportion. ये माइनस फोर है, सब्ट्रैक्ट हो रहा है, हो सकता है आपको यहाँ पे डाउट आएगा, ठीक है, लेकिन ये करेक्ट आंसर है, अपन चेक कर सकते हैं। इसमें सब्स्टिट्यूट करके देखते हैं कि माइनस फोर करेंगे तो क्या होगा। ये सेम इक्वेशन में x के जगह पे माइनस फोर डालेंगे, देखो क्या मिलता है। यहाँ पे देख लो, ये इक्वेशन था, इसमें x के जगह पे हम लोग माइनस फोर डाल देंगे, ये माइनस इधर है, x के जगह पे माइनस फोर डालेंगे, ठीक है। तो हम लोग को मिलेगा x के जगह पे माइनस फोर, यहाँ पे भी x के जगह पे माइनस फोर। अब ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो क्या मिलेगा आपको, आपको मिलेगा ऊपर ट्वेल्व प्लस फोर, नीचे क्या मिलेगा सिक्सटीन, माइनस माइनस फिर से प्लस होगा फोर, यहाँ पे भी सिक्सटीन माइनस माइनस प्लस फोर हो जाएगा, और इधर भी आपको twenty one minus minus plus four, क्या आता है ट्वेल्व प्लस फोर आ जाएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन प्लस फोर आ जाएगा ट्वेंटी, सिक्सटीन प्लस फोर आ जाएगा ट्वेंटी, ट्वेंटी वन प्लस फोर आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। तो ये दिख रहा है यहाँ पे twenty twenty same number, multiply करके चेक करेंगे तो भी आपको समझ में आ जाएगा कि ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी तो आ जाएगा फोर हंड्रेड, और ट्वेंटी फाइव इंटू सिक्सटीन करके चेक करो, twenty five into sixteen, sixteen five ज़ार एटी एट, सिक्सटीन टू ज़ार थर्टी टू प्लस एट फोर्टी, ये भी आएगा फोर हंड्रेड। तो दिख रहा है ये और ये मल्टीप्लाई किया तो इक्वल ही आना चाहिए ना, और कंटिन्यूड Proportion में ये और ये सेम होता है, तो ये माइनस फोर करेक्ट है।
इन लोगों ने एक्चुअली क्वेश्चन ऐसा देना चाहिए था, which number should be added to 12, 16 and 21 so that the resultant numbers are in continued proportion. तो हम लोग को ये नेगेटिव नहीं आता, तो हम लोग को खाली 4 आंसर देता, बट इन्होंने सब्ट्रैक्टेड लिखा है तो अभी हम लोग को ऐसे ही आंसर निकालना पड़ेगा। ये करके दिखाने की जरूरत नहीं है, ये पहला सम था इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि चेक करके भी आप देख सकते हो कि आंसर करेक्ट है कि नहीं। ये कैसे लिखना है सोल्यूशन एक बार देख लो। सोल्यूशन में आपको सिर्फ इतना ही बताना है। ओके, कर लिया कॉपी नोटबुक में? ये कंडीशन देख लो एक बार, यही हर जगह यूज होने वाला है पूरे प्रैक्टिस सेट में। नेक्स्ट करते हैं। सेकेंड क्वेश्चन दिया है, if 28 minus x is the mean proportional of 23 minus x and 19 minus x, then find the value of x. Mean proportional मतलब जो बीच में नंबर होता है वो, जो कंटिन्यू करवाता है proportion वो, मतलब 23 minus x और 19 minus x के बीच में ये आएगा। मीन प्रोपोर्शनल, ज्योमेट्रिक मीन मैंने सिखाया था ना, तो यहाँ पे हम लोग क्या बोलेंगे कि 23 minus x, फिर बीच में कौन आएगा 28 minus x and बाद में आएगा 19 minus x। ठीक है, ये क्या है, these are in continued proportion. इतना सब लिखने की भी जरूरत नहीं है, सीधा आप बोलेंगे ना we know that 28 minus x is the mean proportional of this and this, सीधा कंडीशन लिख सकते हो। क्या आएगा कंडीशन, देखो 23 minus x, फिर मीन प्रोपोर्शनल क्या है 28 minus x is equal to फिर से 28 minus x upon 19 minus x, ऐसे आ जाएगा। ये लिखेंगे ना तो आप लोगों को ये लिखने में आसानी होती है, क्योंकि देखो पहले 23 minus x, फिर ये इस पे कंटिन्यू होगा तो इधर उधर सेम, फिर 19 minus x, यही कंडीशन है ना। इसके बाद तो हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर सकते हैं या फिर इस पे डिविडेंडो लगा के सॉल्व कर सकते हैं। अभी मैंने डिविडेंडो लगा के सॉल्व करके बताया था ना, तो इस पे लगा देंगे डिविडेंडो खुद से, इसके बाद तो सॉल्व हो जाएगा, आप एक्स का वैल्यू इजीली फाइंड कर सकते हो। चलो लगाओ इसके ऊपर डिविडेंडो और फाइंड करो एक्स का वैल्यू, ऐसे आएगा। पहले लिख दिया 28 minus x is the mean proportional of 23 minus x and 19 minus x, therefore 23 minus x बीच में आएगा mean proportional and 19 minus x are in continued proportion. अगर ये कंटिन्यूड proportion है तो क्या आएगा, this upon this, फिर इसके ऊपर कंटिन्यू होता है ना बीच वाले पे, तो बीच वाला इधर वापस सेम आएगा और नीचे आएगा 19 माइनस एक्स। अब इसको सॉल्व करने के बहुत सारे तरीके हैं। अगर आपने क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन आएगा, अगर आप डिविडेंडो लगा रहे हैं तो डिविडेंडो में क्या आएगा, ये न्यूमरेटर ये denominator, numerator minus denominator upon denominator होता है ना। देखो ये डिनोमिनेटर ऊपर माइनस हो गया, नीचे डिनोमिनेटर सेम है, यहाँ पे भी ये डिनोमिनेटर ऊपर माइनस हो गया, नीचे डिनोमिनेटर सेम है, डिविडेंडो कर दिया इसके ऊपर।
ब्रैकेट को खोला तो ये हो जाएगा माइनस ट्वेंटी एट, फिर माइनस माइनस प्लस, यहाँ पे minus nineteen minus minus plus. देखो यहाँ पे, यहाँ पे सीधा आपको दिख रहा है कि minus x plus x cancel, यहाँ पे भी minus x plus x cancel. क्या बचा ऊपर, twenty three minus twenty eight which is minus five, twenty eight minus nineteen which is nine. अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं आएगा। क्वाड्रेटिक मतलब ये x इंटू एक्स होके एक्स स्क्वायर होगा, ठीक है, फिर उसके फैक्टर्स निकालने पड़ेंगे। इससे अच्छा ऐसे सॉल्व करो, दो स्टेप लगाया उसके ऊपर तो क्वाड्रेटिक को आपने भगा दिया, क्रॉस मल्टीप्लाई किया और इसको रीअरेंज किया तो आपको मिला fourteen x is equal to three hundred and forty seven, ठीक है। तो x का वैल्यू आ जाएगा three hundred and forty seven upon fourteen. ये three hundred and forty seven prime number है तो फोर्टीन में नहीं जाएगा, ठीक है। तो ये आपका फाइनल आंसर है। उन्होंने वही पूछा था, find the value of x, तो हम लोगों ने x का वैल्यू फाइंड कर लिया three hundred and forty seven upon fourteen. Okay, copy कर लो नोटबुक में। इसके बाद मैं यही क्वेश्चन में ये वाला क्रॉस मल्टीप्लाई करके भी आपको बताता हूँ। जिन बच्चों को डाउट है ना कि नहीं ये ऐसे डिविडेंडो क्यों लगा रहे हैं, नहीं है जरूरी डिविडेंडो लगाना, आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हो, लेकिन क्रॉस मल्टीप्लाई में क्या बड़े बड़े नंबर्स आ जाएंगे क्वाड्रेटिक में, तो थोड़ा कैलकुलेशन आएगा, पर टेंशन नहीं है, हो जाएगा सॉल्व। चलो करते हैं इसको दूसरे मेथड से। यहां तक सब कुछ सेम है, इसके बाद x का वैल्यू फाइंड करने के लिए मैं सेकंड मेथड बता रहा हूं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आप क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा twenty three minus x multiplied by nineteen minus x will be equal to twenty eight minus x into twenty eight minus x, है ना। यहाँ पे देखो ये दोनों मल्टीप्लाई हो रहा है, twenty eight minus x, twenty eight minus x, और यहाँ पे ये दोनों। अब इसको यहाँ पे ब्रैकेट खोल देंगे, क्या मिलेगा, ट्वेंटी थ्री ये दोनों से मल्टीप्लाई होगा और माइनस एक्स भी ये दोनों से मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। अब इतना तो डायरेक्ट कर सकते हैं हम लोग। ट्वेंटी थ्री इंटू नाइनटीन करते हैं, क्या मिलेगा, फोर हंड्रेड थर्टी सेवन, रफ में चेक कर लो। फिर यहाँ पे देखो माइनस है, twenty three into x twenty three x होता है, लेकिन साइन माइनस का आएगा वहाँ पे। फिर ये माइनस एक्स इंटू नाइनटीन देगा आपको माइनस नाइनटीन एक्स, फिर minus x into minus x आपको देगा प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है, इक्वल टू, अब यहाँ पे ट्वेंटी एट इंटू ट्वेंटी एट होगा, कितना मिलेगा आपको, ट्वेंटी एट इंटू ट्वेंटी एट होता है ट्वेंटी एट स्क्वायर मतलब सेवन हंड्रेड एंड एटी फोर। फिर twenty eight into minus x will give you minus twenty eight x, फिर twenty eight into minus x हो जाएगा ये वाला, तो आपको मिलेगा माइनस ट्वेंटी एट एक्स, फिर minus x into minus x आपको दे देगा प्लस एक्स स्क्वायर। अरे वाह, क्वाड्रेटिक तो नहीं आ रहा क्योंकि प्लस एक्स स्क्वायर इधर भी है इधर भी है, तो दोनों तरफ प्लस एक्स स्क्वायर है, तो आप काट सकते हो प्लस एक्स स्क्वायर को। तो यहाँ का प्लस एक्स स्क्वायर, यहाँ का प्लस एक्स स्क्वायर कट गया। ओके, अब यहाँ पे minus twenty three minus nineteen आप करेंगे तो आपको मिलेगा माइनस फोर्टी टू एक्स, और ये फोर थर्टी सेवन ऐसे का ऐसा, equal to seven eighty four, बाद में ये minus twenty eight minus twenty eight आपको मिलेगा माइनस फिफ्टी सिक्स और साथ में एक्स है, ये माइनस फिफ्टी सिक्स एक्स को इधर भेज दो तो प्लस फिफ्टी सिक्स एक्स हो जाएगा, फोर थर्टी सेवन को उधर भेजो तो माइनस फोर थर्टी सेवन हो जाएगा। तो आपको मिलेगा therefore fifty six x minus forty two x is equal to seven eighty four minus four hundred and thirty seven. समझा कैसे? ये माइनस फिफ्टी सिक्स आके इधर प्लस फिफ्टी सिक्स हो जाएगा, इसलिए उसको पहले लिख दिया। Fifty six minus forty two आपको आ जाएगा fourteen x is equal to, यहाँ पे क्या आएगा fourteen minus seven seven, seven minus three four, seven minus four three, three hundred and forty seven. X का वैल्यू आपको मिल जाएगा three hundred and forty seven upon fourteen. Same answer आया, दोनों मेथड से सेम आया, और यहाँ पे क्वाड्रेटिक नहीं आया, ये भी बहुत ही इजीली आ गया आपको। याद है ना आंसर आपको three forty seven upon fourteen आया था। बट यहाँ पे ये जो कैलकुलेशंस करने पड़े ना, twenty three into nineteen, twenty eight into twenty eight, फिर यहाँ वहाँ प्लस माइनस, वो बहुत बड़े बड़े थे। जो इसके पहले के मेथड में थे वो थोड़े छोटे थे। तो अगर आपको ये मेथड कॉपी करना है तो ये भी कॉपी कर लो, इधर फाइनल आंसर लिख देता हूँ मैं। ये पहला डिविडेंडो वाला मेथड देखो, इसमें थोड़ा बड़ा जा रहा है, लेंदी जा रहा है, लेकिन जो कैलकुलेशन थे वो काफ़ी छोटे थे कंपेरेटिवली। इसमें कैलकुलेशंस थोड़े बड़े हैं लेकिन स्टेप्स थोड़े कम दिख रहे हैं। आपको दोनों में से जो भी मेथड चाहिए आप यूज कर सकते हो। ओके, कर लिया मेथड टू भी कॉपी। ये मेथड टू है क्वेश्चन टू सॉल्व करने का। नेक्स्ट करते हैं, थर्ड क्वेश्चन दिया है, three numbers are in continued proportion whose mean proportional is twelve. मतलब तीन नंबर में जो बीच वाला नंबर है ना उसको मीन प्रोपोर्शनल बोलते हैं, उसका वैल्यू दिया है twelve. And the sum of the remaining two numbers, तीन नंबर होते हैं ना, उसमें बीच वाले नंबर का वैल्यू दिया है ट्वेल्व और सम दिया है बाकी दो नंबर का twenty six. Then find these numbers. तो आपको तीनों नंबर फाइंड करने हैं। बीच का नंबर ट्वेल्व ऑलरेडी दिया हुआ है, तो हम लोग ले लेते हैं let the remaining numbers be x and y. तो हम लोग कैसे लिखेंगे इसका सोल्यूशन? हमारे पास कंडीशंस है, ये इक्वेशंस इन वन वेरिएबल में कैसे क्वेश्चंस होते थे वैसा क्वेश्चन सॉल्व करने के बहुत सारे तरीके हैं, हम लोग ये वाले तरीके से करेंगे। बाकी दो नंबर्स अज्यूम कर लेते हैं एक्स एंड वाई। तो ऐसे आएगा, let the remaining numbers be x and y. अब ट्वेल्व दिया है मीन प्रोपोर्शनल, तो मैं बोल सकता हूँ एक्स और बीच में ट्वेल्व आएगा because twelve mean proportional है, and y are in continued proportion. अगर ये तीनों कंटिन्यूड proportion में तो आप नेक्स्ट क्या बोल सकते हो, आप बोल सकते हो therefore x upon twelve is equal to twelve upon y. यही होता है ना condition, x upon twelve is equal to twelve upon y, twelve पे कंटिन्यू होता है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, एक्स इंटू वाई आ जाएगा x y and twelve into twelve आ जाएगा ट्वेल्व स्क्वायर। तो आपको मिल जाएगा therefore x y is equal to twelve square कितना होता है one hundred and forty four. Okay, आया समझ में? अभी दूसरा कंडीशन क्या दिया है, sum of the remaining two numbers is 26। Remaining two numbers कौन थे, एक्स एंड वाई। तो हम लोग लिख सकते हैं according to the given condition x plus y will be equal to 26, लिख सकते हैं ना, ऐसे आ जाएगा। According to the given condition x plus y equal to 26, कहां से मिला मुझे ये देखो, sum of the remaining two numbers is 26, sum मतलब प्लस, दो नंबर्स कौन थे, एक्स एंड वाई। अब आपके पास दो इक्वेशन है, एक ये और एक ये, ये यूज करके आपको ये नंबर्स निकालने हैं। दो अननोन्स है ना, एक्स एंड वाई, दो अलग अलग चीजें जो आपको नहीं पता, और आपके पास दो रिश्ते हैं, ये दो रिश्ते यूज करके आप हमेशा दो चीजें निकाल सकते हो। तीन चीजें नहीं पता होती तो तीन रिश्ते चाहिए, ठीक है, यू नीड थ्री इक्वेशंस। यहाँ पे दो अननोन्स है तो दो इक्वेशन से काम हो जाएगा। तो यहां से मैं क्या करता हूं, मैं y की वैल्यू निकाल देता हूं, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख सकता हूं therefore y is equal to 144 upon x, लिख सकता हूं ऐसा। Y की वैल्यू चाहिए तो x को यहाँ पे भेज देंगे ना, ठीक है। तो इसको इक्वेशन नंबर दे देते हैं, लेट्स से ये 1 है, हो सकता है आगे जाके काम आए, इसको 2 दे देते हैं, अपने नंबर्स हैं, हजारों नंबर के इक्वेशन दे सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। और ये है अपना थर्ड, ठीक है। अब ये जो है ना y का वैल्यू है, y के जगह पे मैं सब्सटीट्यूट कर देता हूँ, इक्वेशन 2 को इक्वेशन 3 में सब्सटीट्यूट करता हूँ, तो क्या मिलेगा, ऐसे मिल जाएगा। ये यहाँ पे दिया था x plus y equal to twenty six, तो x के जगह पे तो x है, y के जगह पे मैंने यहाँ से 144 अपॉन x डाल दिया, इज इक्वल टू 26। अभी नीचे x है, नीचे x को हटाना है तो सबको x से मल्टीप्लाई कर दो, तो नीचे का x यहाँ पे हट जाएगा ना, खाली इसको x से मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, सबको करना पड़ेगा, ठीक है। तो जब मैं इसको x से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा एक्स स्क्वायर। जब मैं इसको x से मल्टीप्लाई करूंगा तो x और x कट जाएगा, बचेगा सिर्फ 144। जब मैं इसको x से मल्टीप्लाई करूंगा तो x इंटू ट्वेंटी सिक्स को मैं लिख सकता हूं ट्वेंटी सिक्स एक्स। यहाँ पे रीजन लिख दो, multiplying throughout by x। फिर नेक्स्ट स्टेप में ये ट्वेंटी सिक्स एक्स को इधर लेके आओ तो माइनस हो जाएगा, तो मुझे मिलेगा therefore x square minus twenty six x plus one hundred and forty four is equal to zero, ठीक है। ये ट्वेंटी सिक्स एक्स को बीच में लिखा क्योंकि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। कैसे सॉल्व करेंगे इसको, इसमें हम लोग निकालेंगे प्रोडक्ट और फैक्टर्स, याद है कैसे करते थे? तो इसमें प्रोडक्ट क्या आता है, प्रोडक्ट आता है यहाँ पे देखो one, one into plus one forty four, तो आपको मिलेगा प्लस वन फोर्टी फोर। अभी इसको आपको दो फैक्टर्स में स्प्लिट करना है कि मल्टीप्लाई करके ये मिले और ऐड सब्ट्रैक्ट करके ये मिले, ठीक है। तो 144 कब कब मिलता है, ट्वेल्व ट्वेल्व जार मिलता है, लेकिन आप ट्वेल्व ट्वेल्व जार करेंगे तो ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व तो ट्वेंटी फोर आएगा, है ना, और ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व जीरो आएगा, ट्वेंटी सिक्स तो नहीं आ रहा, तो हम लोग नहीं कर सकते। और आपको अगर चेक करना है तो आप 144 को फैक्टराइज करके हमेशा चेक कर सकते हो फैक्टर्स कैसे निकालते हैं, ठीक है। अगर आपको नहीं आता है तो आप हमेशा 144 को साइड में फैक्टराइज कर लो, ठीक है। क्या मिलेगा आपको, आपको मिलेगा टू सेवन जार टू जार two thirty six jar, two eighteen jar, two nine jar, three three jar, three one jar. Okay, तो फैक्टर्स है वो क्या मिल गए, two into two into two into two, चार बार टू और दो बार थ्री। अब इसमें से आपको दो ग्रुप्स बनाने हैं, तो देखो मैं ग्रुप्स बना रहा हूँ, two two jar four, four two jar eight, eight two jar sixteen, ठीक है, सिक्सटीन और थ्री थ्री ज़ार नाइन, तो सिक्सटीन और नाइन वन फोर्टी फोर आना चाहिए, लेकिन सिक्सटीन प्लस नाइन करेंगे तो आपको ट्वेंटी फाइव आता है, आपको ट्वेंटी सिक्स चाहिए, और सिक्सटीन माइनस नाइन करूंगा तो और कम हो जाएगा। नेक्स्ट देखो मैं करता हूँ ये three two jar six, six three jar eighteen, ये तीनों को साथ में ले लेते हैं एटीन, और यहाँ बचेगा two two jar four, four two jar eight, तो एटीन और एट, आप एटीन और एट लेके देखो, एटीन इंटू एट करेंगे तो वन फोर्टी फोर आएगा, एटीन प्लस एट करेंगे तो आपको ट्वेंटी सिक्स मिलता है, तो आपका काम हो जाएगा यहाँ पे। तो मैंने यहाँ पे लिखा एटीन और यहाँ पे लिखा एट। इसका साइन कैसे निकालेंगे, इसका साइन हमेशा यहाँ से आता है, तो ये माइनस आ जाएगा। फिर इसका साइन निकालने के लिए minus into plus, minus into plus क्या आएगा, माइनस, तो यहाँ आ गया माइनस। देखो minus eighteen into minus eight करेंगे तो माइनस इंटू माइनस बन जाएगा प्लस, एटीन इंटू एट आ जाएगा one forty four. Minus eighteen minus eight करेंगे तो आपको मिलेगा माइनस ट्वेंटी सिक्स, जो हमको चाहिए था। तो हमने इसको स्प्लिट कर दिया। तो अब कैसे लिखेंगे इसको, नेक्स्ट स्टेप में आप एक्स स्क्वायर ऐसे लिखेंगे, प्लस वन फोर्टी फोर भी ऐसे ही लिखेंगे, बट ये माइनस ट्वेंटी सिक्स एक्स को क्या लिख देंगे, minus eighteen x minus eight x. ये जो एटीन और एट है ये यहाँ से आया है, साइन भी उसका उधर से ही लेने का है, ठीक है। अब इसमें दो दो की जोड़ी बनाओ, ये दो को ग्रुप बना दो और ये दो को ग्रुप बना दो, क्या मिलेगा आपको, आपको मिलेगा इसमें से देखो x कॉमन, इसके पास दो एक्स है, इसके पास एक एक्स है, तो इसका दो में से एक एक्स निकाल लिया तो अंदर एक एक्स बचेगा, माइनस यहाँ से एक्स निकाला तो बचेगा एटीन। यहाँ माइनस कॉमन ले लेते हैं, क्या आएगा, एट को कॉमन ले लेते हैं, अगर एट को कॉमन लिया तो क्या बचेगा यहाँ पे एक्स, देखो यहाँ पे एट को कॉमन लिया तो सिर्फ एक्स बचेगा, और ये प्लस क्या बन जाएगा माइनस, क्यों, because जब ये खोलेंगे माइनस इंटू माइनस प्लस देता है ना, तो यहाँ पे माइनस एट को किससे मल्टीप्लाई करेंगे तो वन फोर्टी फोर आता है, एट को एटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे लिख दिया एटीन इक्वल टू जीरो। अब देखो दोनों जगह x minus eighteen x minus eighteen, तो एक्स माइनस एटीन को कॉमन ले लिया, क्या बचा, यहाँ से एक्स माइनस एटीन को कॉमन लिया तो बचा एक्स, यहाँ पे से एक्स माइनस एटीन को कॉमन लिया तो बचा माइनस एट।
equal to zero. अभी दो नंबर को मल्टीप्लाई करके आंसर जीरो कब आएगा? या तो ये जीरो होगा या तो ये जीरो होगा, है ना। तो हम लोग बोलेंगे therefore x minus eighteen equal to zero होना चाहिए और x minus eight equal to zero होना चाहिए। दोनों में से एक जीरो होगा तो ही मल्टीप्लाई होकर जीरो आएगा। तो इससे x का वैल्यू क्या मिलेगा आपको? माइनस एटीन को उधर भेज दो, जीरो प्लस एटीन हो जाएगा एटीन, और यहाँ पे क्या आएगा, माइनस एट को उधर भेजा तो जीरो प्लस एट हो जाएगा एट। x का वैल्यू या तो एटीन मिला या एट मिला, ठीक है। x जैसे ही मिल गया, आप यहाँ पे y में सब्स्टिट्यूट करोगे तो आपको y का वैल्यू मिल जाएगा। तो ये सब्स्टिट्यूटिंग इन इक्वेशन टू करते हैं, क्या मिलेगा? सब्स्टिट्यूटिंग x equal to eighteen और x equal to eight in equation two, ये वाले में। तो y का वैल्यू क्या आएगा, y equal to one forty four upon x, तो x के जगह पे डालेंगे एटीन और x का दूसरा वैल्यू क्या है एट, तो x के जगह पे डालेंगे एट, ठीक है। अब इसको कट करके सॉल्व करो, बहुत ही इजीली सॉल्व हो जाएगा ये। क्या आएगा देखो, टू नाइन जार और ये हो जाएगा two seven jar fourteen, two two jar four, फिर ये नाइन वन jar nine eight jar seventy two. Y का वैल्यू एट आ गया। यहाँ पे देखो एट वन जार, यहाँ पे आएगा एट वन जार एट, सिक्स बचा सिक्सटी फोर आएगा एट एट जार। तो आपको मिला therefore y is equal to eight और y is equal to eighteen, ठीक है। तो क्या क्या वैल्यूज हो गई, आपको पता था कि x twelve and y are in continued proportion. तो पहले हम लोग x का वैल्यू एटीन लेते हैं, तो क्या आएगा, हम लोग बोलेंगे देयरफॉर x का वैल्यू अगर एटीन लिया, बीच का नंबर तो फिक्स्ड है, देखो यहाँ पे बीच में तो ट्वेल्व ही आने वाला है, सिर्फ लास्ट में x और y है। तो x का वैल्यू अगर एटीन लिया तो y का वैल्यू क्या आता है एट, तो x का वैल्यू एटीन, y का वैल्यू एट, बीच में तो ट्वेल्व है। और यहाँ पे क्या आएगा, इसमें भी बीच का नंबर ट्वेल्व फिक्स्ड है, लेकिन यहाँ पे x क्या है देखो, x है एट और y कितना है, y है एटीन। तो दिख रहा है एटीन ट्वेल्व एट या एट ट्वेल्व एटीन, नंबर तीनों सेम है लेकिन ऑर्डर अलग है। इसमें एटीन पहले आ रहा है, इसमें एटीन बाद में आ रहा है। उसने ऑर्डर पूछा था क्या? उसने ऑर्डर नहीं पूछा, उसने बोला फाइंड दीज नंबर्स। तो अपन सीधा बोल सकते हैं एटीन ट्वेल्व एट और eight twelve eighteen are the three numbers. Okay, तो ऐसे आ जाएगा पूरा solution. The three numbers are eighteen twelve eight और एट ट्वेल्व एटीन, दोनों बताना पड़ेगा आपको। यहाँ पे जो फैक्टराइजेशन बताया ये मैंने आपके हेल्प के लिए बताया, वहाँ पे बताने की ज़रूरत नहीं है। ये प्रोडक्ट लिखा है ये भी बताने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली माइनस ट्वेंटी सिक्स को minus eighteen into minus eight कर सकते हैं। तो ये वाला पार्ट आप रफ में कर लेना, ये इरेज कर रहा हूँ मैं यहाँ से, ठीक है, क्योंकि उसके कारण सोल्यूशन बहुत डिफिकल्ट लगता है, लेकिन है नहीं। ये आपने एट्थ स्टैंडर्ड में ऑलरेडी सीखा है, लेकिन मैं रिवाइज करा रहा था कि कैसे निकालते हैं मिडिल टर्म। तो इरेज कर देता हूँ, तो ऐसे आ जाएगा आपका पूरा सोल्यूशन।
Is this the only way to solve this question? नहीं, और इजी वे में कर सकते हो। चाहिए तो आप यहाँ पे से y का वैल्यू निकाल लो, y का वैल्यू क्या आ जाएगा, 26 माइनस एक्स, ठीक है। फिर यहाँ पे y के जगह पे 26 माइनस एक्स सब्सटीट्यूट कर दो, उससे भी सेम आंसर आने वाला है, ठीक है। तो उससे ये सब नीचे है, x वगैरह नहीं आएगा, सीधा आपको ये वाला इक्वेशन मिल जाएगा। ओके, एक स्टेप कम हो जाएगा। कर लिया कॉपी नोटबुक में? बच्चों कंटिन्यूड Proportion है ना, वो यहीं तक था बस। उसके बाद जो हम लोग कर रहे हैं ना, सिर्फ इक्वेशन को सॉल्व कर रहे हैं। ये वाला पार्ट हमने एट्थ स्टैंडर्ड में ऑलरेडी किया हुआ है, कुछ नया नहीं है इसमें, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं। फोर्थ दिया है a plus b plus c into a minus b plus c is equal to a square plus b square plus c square. Show that a b c are in continued proportion. अगर a b c in continued proportion होते हैं तो हमको क्या मिलता है, a upon b is equal to b upon c. यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करो, क्या मिलेगा, b square is equal to a into c, ऐसा मिलता है ना। तो अगर आपको ये रिश्ता मिल गया, मतलब ये लोग कंटिन्यूड Proportion में होंगे तभी मिलेगा ना। तो यहाँ पे इसको सॉल्व करके अगर ये मिल गया तो हमारा काम हो गया, b square equal to A C मिलना चाहिए, ठीक है। याद है ना, ये रिश्ता बहुत इंपॉर्टेंट है, b square equal to A C. तो हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। कैसे सॉल्व करेंगे, इसको एक्सपैंड करेंगे। ये तो ट्रू है वो बोल रहा है, ठीक है। तो इसको एक्सपैंड करो लेफ्ट साइड में, ये ए को ये पूरे से मल्टीप्लाई करो, ये प्लस बी को ये पूरे से मल्टीप्लाई करो, ये प्लस सी को ये पूरे से मल्टीप्लाई करो, क्या आएगा यहाँ देख लो। मैंने क्या किया, पहले ये ए को ये पूरे से मल्टीप्लाई किया, फिर प्लस बी को भी ये पूरे से मल्टीप्लाई किया, फिर ये प्लस सी को भी ये पूरे से मल्टीप्लाई किया। राइट साइड में क्या था, equal to a square plus b square plus c square. अब इसको अंदर भेजो a into a, a square, फिर minus a into b, a b, फिर a into c, a c, सामने प्लस है। अब यहाँ पे प्लस बी इंटू ए को बी ए लिख सकते हो या ए बी लिख सकते हो। ए बी लिख दो ताकि कैंसिल करने में ईजी हो। ए बी और बी ए दोनों सेम है, अब और बा प्रोडक्ट है ना, प्रोडक्ट में ऑर्डर इंपॉर्टेंट नहीं होता। फिर प्लस इंटू माइनस आ जाएगा माइनस, बी इंटू बी हो जाएगा बी स्क्वायर, फिर प्लस इंटू प्लस हो जाएगा प्लस, बी इंटू सी हो जाएगा बी सी। सी इंटू ए को सी ए मत लिखो, ए सी लिख दो, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखो ताकि कट करने में सेम नंबर्स आपको दिख जाए। फिर ये प्लस इंटू माइनस आ जाएगा माइनस, सी इंटू बी को सी बी मत लिखो, बी सी लिखो। फिर प्लस इंटू प्लस हो जाएगा प्लस, सी इंटू सी हो जाएगा सी स्क्वायर। राइट साइड का जो a square b square c square था उसको लेफ्ट साइड लेके आओ, तो यहाँ पे देखो ये प्लस था, ये उधर जाएगा तो माइनस ए स्क्वायर बन जाएगा, प्लस बी स्क्वायर उधर जाके माइनस बी स्क्वायर बन जाएगा, प्लस सी स्क्वायर उधर जाके माइनस सी स्क्वायर बन जाएगा। साइन चेंज हो जाता ना, इक्वल टू क्रॉस किया, और इक्वल टू के बाद हमने सिर्फ जीरो रखा। ये तीनों को वहां से भगा दिया तो जीरो ही बचेगा ना। अब क्या क्या कट हो रहा है देखो इसमें, आपको एकदम इजीली दिख जाएगा क्या क्या कट हो रहा है। यहाँ पे ये प्लस ए स्क्वायर और ये माइनस ए स्क्वायर कट है ना, ये माइनस सी स्क्वायर और ये प्लस सी स्क्वायर कट, माइनस ए बी और प्लस ए बी कट, फिर और कुछ कट हो रहा है क्या? देखो प्लस बी सी और माइनस बी सी कट, क्या बचा? ए सी, वन ए सी और one A C, one A C plus one A C आ जाएगा two A C, minus B square minus B square, ये देखो वन है ना आगे, माइनस वन माइनस वन हो जाएगा माइनस टू, साथ में बी स्क्वायर आएगा क्योंकि बी स्क्वायर दोनों में था। अब ये टू बी स्क्वायर को उधर भेज दो, माइनस है उधर जाके प्लस हो जाएगा, प्लस लिखने की जरूरत नहीं है। ये दोनों तरफ टू है तो टू से डिवाइड कर दोगे तो टू टू दोनों तरफ कट जाएगा, क्या बचा? सिर्फ ए सी और इधर बचा बी स्क्वायर। उसको ऐसा लिख सकते हो B square equal to A C, उल्टा कर दो ना। अब B square equal to A C का मतलब क्या होता है? B square equal to A C का मतलब होता है A B C are in continued proportion. Okay, easy है ना, खाली इसको एक्सपैंड करना था बस। एक्सपैंड करके जो टर्म्स कट हो रहे कट किए, ये वाला रिश्ता आ गया तो देख के समझ में आना चाहिए। ये रिश्ते का मतलब होता है A B C are in continued proportion. कर लिया कॉपी नोटबुक में, आया समझ में? चलो नेक्स्ट करते हैं। फिफ्थ वाला देखो, if A upon B equal to B upon C and A B C greater than zero, इसका काम बाद में आएगा, अभी इसको मत देखो। देन शो दैट, ये आपको प्रूव करना है। ये रिश्ता दिया है, ये यूज करके आपको ये प्रूव करना है, मतलब इसको सॉल्व करूंगा तो ये आना चाहिए, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, देखो A upon B equal to B upon C, मतलब क्रॉस मल्टीप्लाई करो, बी इंटू बी क्या हो जाएगा बी स्क्वायर, और यहाँ पे ए इंटू सी हो जाएगा ए सी। इसका मतलब होता है B square equal to A C. तो ये रिश्ता यूज करते हैं हम लोग, कैसे आएगा देखो यहाँ पे ये दिया हुआ था A upon B equal to B upon C, B into B हो जाएगा B square equal to A into C हो जाएगा ए सी। ओके, अब देखो यहाँ पे लेफ्ट में दिया है ये वाला वैल्यू, हम लोग इसको सॉल्व करेंगे और ये वाला वैल्यू लेके आएंगे, ठीक है। इसको इक्वेशन नंबर दे दो वन, ये वाले को ये यूज करना पड़ेगा ना। अब इसको एक्सपैंड करो, ये ए इससे मल्टीप्लाई होगा तो मुझे मिलेगा A into B minus C, फिर ये प्लस बी भी इससे मल्टीप्लाई होगा तो मुझे मिलेगा plus B into B minus C, फिर ये प्लस सी भी इससे मल्टीप्लाई होगा तो मुझे मिलेगा plus C into B minus C. ऐसे ही सॉल्व करते हैं ना। अभी ये ए को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा ए बी, फिर यहाँ पे माइनस है तो माइनस ए इंटू सी आ जाएगा ए सी, प्लस अभी बी इंटू बी आ जाएगा बी स्क्वायर, बीच में माइनस आएगा because plus into minus is minus, B into C आ जाएगा बी सी, प्लस यहाँ पे देख लो सी इंटू बी क्या आएगा, सी बी मत बोलना बी सी बोलना, ऑर्डर सेम रखना, ठीक है। तो इसको लिख देंगे बी सी, फिर यहाँ पे प्लस इंटू माइनस आ जाएगा माइनस, सी इंटू सी हो जाएगा C square. Okay, equal to क्या क्या कट हो रहा है देखो यहाँ पे, ये minus B C plus B C cut हो गया। ओके, और कुछ कट हो रहा है क्या? नहीं ना, कि दिख रहा है कुछ कट होता हुआ?
तो नेक्स्ट स्टेप में मैं क्या करूंगा, मैं ये ए बी को ऐसे लिख दूंगा, माइनस ए सी को ऐसे ही लिख दूंगा। ये जो बी स्क्वायर है इसके जगह पे मैं ए सी लिख सकता हूँ, क्योंकि B square is equal to A C. तो यहाँ पे बी स्क्वायर की जगह पे क्या डाल दिया, यहाँ पे डाल दिया ए सी, ठीक है। बाद में ये दोनों तो कट हो गए थे, बचा क्या है सिर्फ माइनस सी स्क्वायर, ये वाला, ये दोनों तो कट हो गया ना, जीरो हो गया। अब देखो नेक्स्ट स्टेप में क्या आएगा, नेक्स्ट स्टेप में हम लोग बोलेंगे इक्वल टू, ये देखो minus A C plus A C cut हो जाएगा ना ये दोनों, तो ये दोनों भी आपने कट कर दिया। क्या बचा यहाँ पे, बचा ए बी और माइनस सी स्क्वायर, ये वाला। यहाँ पे ये स्टेप में हम लोग ने क्या यूज किया, B square equal to A C यहाँ से यूज किया ना इक्वेशन वन से, तो रीजन लिख देने का फ्रॉम वन। और ये A B minus C square क्या है, यही है देखो। तो हमने ये पूरा लेफ्ट साइड सॉल्व किया और ये वाला प्रॉपर्टी जो गिवन था इफ, वो यूज करके प्रूव कर दिया कि ये A B minus C square है। है ना इजी, सिर्फ एक्सपेंशन करना था बस, इसको एक्सपेंशन बोलते हैं ना। छोटे टर्म्स थे, दो ही टर्म्स थे, एक्सपैंड कर करके देखो कितने सारे टर्म्स आए। एक्सपैंड मतलब बड़ा करना। कॉपी कर लो नोटबुक में, फिफ्थ का फर्स्ट कर लिया, अभी फिफ्थ का सेकंड करेंगे। डन। तो फिफ्थ में दिया हुआ है ना A upon B equal to B upon C, and second question prove करना है, ठीक है। तो ये हमारे पास है, तो B square equal to A C तो हमारे पास ऑलरेडी है। चलो अब सेकंड वाला यूज करते हैं, कैसे आएगा। ये फिफ्थ के अंदर तीन क्वेश्चन है, एक बार टेक्स्ट बुक में देखना है कैसे। यहाँ देख लो, फिफ्थ में ये रिश्ता तीनों के लिए दिया हुआ है, A upon B equal to B upon C. फिर हमको फर्स्ट सेकंड थर्ड सॉल्व करना है जिसमें ये यूज करना है। तो मैंने फर्स्ट कर दिया, अब ये सेम चीज यूज करके सेकंड प्रूव करेंगे। ओके, तो सेकंड यहाँ पे लिख लिया। अब इसमें पहले क्वेश्चन देख लो, लेफ्ट साइड में ये दिया है और राइट साइड में दिया है A B plus B C the whole square. दो टर्म्स कंबाइन हो रहे हैं और एक टर्म मिल रहा है, प्लस इसमें जोड़ी है ए बी और बी सी, इसमें ए और बी अकेले अकेले। तो हम लोग क्या करते हैं, ये B square equal to A C यहीं पे सब्सटीट्यूट कर देते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या आएगा आपको, नेक्स्ट स्टेप में आएगा equal to A square plus A C, और यहाँ पे बी स्क्वायर की जगह पे फिर से ए सी डाल दो प्लस सी स्क्वायर। क्या किया मैंने, ये बी स्क्वायर की जगह पे ए सी डाल दिया, कहाँ से, यहाँ से, ठीक है। बाकी दोनों तो सेम सेम रखे हैं, तो यहाँ पे लिख दिया फ्रॉम वन। ओके, अब इसको सॉल्व करो। इसमें देखो दोनों में ए है अपने पास, इसके पास दो ए है, इसके पास एक ए है, तो एक ए को बाहर निकाल लो, तो अंदर क्या बचेगा, दो में से एक ए बाहर निकाला तो एक ए बचा, बीच में प्लस, इसमें से ए बाहर निकाला तो बचा सी।
समझा? अब इसमें देख लो, इसमें क्या है, दोनों के पास सी है, दिख रहा है, इसके पास भी दो सी, इसके पास एक सी, तो एक सी बाहर निकाल लो, अंदर क्या बचेगा, इसका सी बाहर निकाला तो ए बचेगा, प्लस इसमें दो सी में से एक सी बाहर निकाला तो एक सी बचेगा। ओके, अब नेक्स्ट स्टेप में देखो, ये ए और ये सी मल्टीप्लाई हो जाएंगे, ठीक है, चारों मल्टीप्लाई हो रहे हैं, देखो एक दो तीन चार, चारों एक दूसरे से मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो इसमें ये दोनों को पहले कर लो, मल्टीप्लिकेशन में तो ऑर्डर फर्क नहीं पड़ता, तो ए और सी को मैंने साथ में मल्टीप्लाई कर दिया। और जब ए प्लस सी और ए प्लस सी एक दूसरे से मल्टीप्लाई होंगे तो क्या मिलेगा, same number into same number is same number square, है ना। तो यहां मिलेगा A plus C into A plus C will be A plus C the whole square. ये समझा ना, सेम है, देखो टू मल्टीप्लाइड बाय टू क्या होता है, टू स्क्वायर, ठीक है। अब हम लोगों को क्या करना है, ये ए सी को फिर से मैं बी स्क्वायर लिख सकता हूं क्या, क्योंकि मुझे एंड में दोनों चाहिए, देखो कंबाइन करना है। इसमें देखो ए और सी है लेकिन बी जो है वो मिसिंग है, तो हम लोग ए सी को फिर से बी स्क्वायर लिख देते हैं। तो ए सी को मैंने लिख दिया बी स्क्वायर और ये A plus C the whole square ऐसे ही रहने दिया, ठीक है। ये कहाँ से आया, A C equal to B square यहाँ से आया फ्रॉम वन, तो फिर से रीजन लिख दो फ्रॉम वन। अब इसको मैनिपुलेट करो, कैसे मैनिपुलेट करेंगे, देखो इसका भी स्क्वायर है, इसका भी स्क्वायर है, तो हम लोग क्या करेंगे, एक पूरा ब्रैकेट बना देंगे और ऊपर स्क्वायर दे देंगे, ठीक है, और अंदर लिखेंगे b into A plus C. जब भी ब्रैकेट को खोलेंगे तो यही मिलेगा ना, देखो स्क्वायर जब अंदर जाएगा तो दोनों को मिलेगा, B square and A plus C the whole square, पूरे ब्रैकेट को स्क्वायर मिलेगा ना। तो इसको हमने ऐसे लिख दिया। अब इसको क्या करेंगे, इसको अंदर सॉल्व करेंगे, देखो क्या मिलता है, b इंटू ए क्या होता है, A B, and B into C क्या होता है, B C the whole square, यही है ना। देखो यहाँ पे A B plus B C the whole square, सिर्फ ब्रैकेट अलग अलग है, ये स्क्वायर ब्रैकेट को राउंड बना दो, कंफ्यूजन ही खत्म। यहाँ पे स्क्वायर बनाना पड़ रहा है बिकॉज यहाँ पे अंदर राउंड ब्रैकेट ऑलरेडी है। अभी जब इसको मल्टीप्लाई कर दिया तो स्क्वायर ब्रैकेट तो गायब हो गया ना, सिर्फ राउंड बचा, खत्म। यही तो प्रूव करना था। देखो A B plus B C the whole square, एक बार अच्छे से देखो, इसमें हमने बहुत मैनिपुलेशन किया। हमने पहले इसको बी स्क्वायर को ए सी लिख दिया दोनों जगह पे, फिर लास्ट में ए सी को भी बी स्क्वायर लिख दिया, ठीक है। तो हेंस कॉमा प्रूव्ड लिख सकते हैं ना, hence comma proved full stop.
कर लो कॉपी नोटबुक में फटाफट से। ये सॉल्व करने का एक और मेथड है, बट पहले हम लोग एक मेथड से सीख लेते हैं कैसे करना है। डायरेक्ट सब्सटीट्यूशन वाला मेथड है ये तो। डन। थर्ड करते हैं। थर्ड में दिया है A square plus B square upon A B is equal to A plus C upon B करना है। ये रिश्ता तो हमारे पास ऑलरेडी दिया हुआ है, इससे हमको क्या मिलता है, B square is equal to A C. इसको सॉल्व करते हैं, इक्वल टू ये ए स्क्वायर को ए स्क्वायर रहने दो, यहाँ पे जो बी स्क्वायर है उसके जगह पे लिख देंगे ए सी, ठीक है, और नीचे ए बी है हमारे पास। ये कहाँ से आया, B square equal to A C, ये इक्वेशन वन से आया, तो रीजन लिख दो यहाँ पे फ्रॉम वन, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में देखो, ये दोनों में ए है, इसके पास दो ए है, इसके पास एक ए है, तो एक ए तो कॉमन ले सकते हो, तो आपने एक ए कॉमन ले लिया। ए स्क्वायर में से एक ए कॉमन लिया तो एक ए बचेगा, फिर बीच में प्लस साइन है तो प्लस, और ए सी में से एक ए कॉमन लिया तो बचेगा सी अपॉन, नीचे तो हमने कोई मस्ती नहीं किया, वो बेचारा ए बी रहेगा। अब देखो यहाँ पे ये ए और ये तो कैंसिल कर सकता हूँ ना, सेम टेबल में जाएगा, सेम नंबर है ए, तो मैं कट कर सकता हूँ, तो मैं बोलूंगा ए वन जार ए वन जार, क्या बचा आपके पास, बचा ए प्लस सी, नीचे क्या है सिर्फ बी, यही तो पूछा था हमने, शुरू किया इससे और वैल्यू हमने ये प्रूव कर दिया, तो ये भी हो गया हमारा सॉल्व। तो हम बाजू में लिख देंगे hence comma proved full stop, है ना, एकदम इजी। चलो कॉपी कर लो फटाफट से नोटबुक में ये भी। फिफ्थ क्वेश्चन बहुत ईजी है, सेकंड वाला फिफ्थ में थोड़ा मैनिपुलेशन था, बट प्रैक्टिस किया तो समझ में आ जाएगा कि बी स्क्वायर को ए सी लिखना है, ए सी को बी स्क्वायर लिखना है, अदली बदली करके ये लेके आना है कुछ भी करके। कर लिया कॉपी। सिक्स्थ क्वेश्चन दिया है, फाइंड मीन प्रोपोर्शनल ऑफ, देखो ऐसे बहुत सारा टर्म्स लग रहा है यहाँ पे, लेकिन है तो सिर्फ दो ही नंबर, एक नंबर कॉमा दूसरा नंबर, इन दोनों का मीन प्रोपोर्शनल। मीन प्रोपोर्शनल मतलब इन दोनों के बीच में एक नंबर आएगा, लेट्स से वो नंबर को मैं ले लेता हूं बी, ठीक है, इन दोनों के बीच में एक नंबर आएगा और ये तीनों कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में हो जाएंगे, उसको ही बोलते हैं मीन प्रोपोर्शनल ना। ए बी सी के टर्म्स में ले लो, अगर A comma B comma C होता तो मैं क्या बोलता, B is the mean proportional of A and C. Assume कर लो ये ए है और ये सी है, तो उसके बीच में एक नंबर फाइंड करना है आपको जिसका नंबर है बी, ठीक है। और अगर A B C continued proportion में तो हमको क्या पता होता है, A upon B is equal to B upon C, इसमें से मुझे मिलता है B square is equal to A C ना।
ये जो बीच में नंबर है बी, उसका square should be equal to A into C. वही है ना, देखो ए के जगह पे ये, सी के जगह पे ये। ये बड़ा देख के डरना नहीं, इसको दिमाग में इमेजिन करो ए है और इमेजिन करो सी है, ठीक है। इनके बीच में एक नंबर फाइंड करना है बी, पर हमको पता है कि बी ए सी का रिश्ता क्या है, B square is equal to A into C, ठीक है। तो सॉल्व करते हैं B square equal to A C use करके। समझा कैसे किया ये देख के कंफ्यूज नहीं होना। तो क्या लिखेंगे, तो ऐसे लिख देंगे लेट बी बी द, ये बी बी द थोड़ा कंफ्यूजिंग साउंड करता है, इसको कुछ और लेते तो भी चलता, लेकिन जनरली हम लोग मिडल नंबर को बी लेते हैं इसलिए बी ले रहा हूं। Let B be the mean proportional of this and this. ये क्या है अपना ए एंड सी। तो हमको पता है अगर मीन प्रोपोर्शनल होता है तो इसका square will be equal to A multiplied by C. B square equal to A C था ना रूल, तो ए के जगह पे ये वाला नंबर है तो देखो ये लिख दिया, मल्टीप्लाइड बाय सी के जगह पे ये वाला नंबर है तो ये लिख दिया। अभी हम लोग को इसको सॉल्व करना है और बी का वैल्यू फाइंड करना है, क्योंकि बी ही अपना मीन प्रोपोर्शनल है, ठीक है। तो अभी इसको सॉल्व करते हैं, सिंप्लीफाई करते हैं। देखो ये x प्लस वाई तो ऑलरेडी सिंपल है, ये x माइनस वाई भी ऑलरेडी सिंपल है, ये जो x square minus y square है, ये देखो a square minus b square formula याद है? A square minus b square का फॉर्मूला था a plus b into a minus b, eighth standard में किया था। तो मैं इसको सिर्फ इसको चेंज कर रहा हूं, देखो कैसा आएगा। इसको चेंज करके लिखूंगा x plus y into x minus y. नीचे क्या आ जाएगा हमारे पास, नीचे हमने कुछ चेंज नहीं किया है, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर। ये फॉर्मूला लगाया ना, तो ये फॉर्मूला हम लोग राइट साइड में लिख देंगे। ऐसे लिख सकता हूं ना, because x square minus y square का वैल्यू क्या है, x plus y into x minus y. अब देखो यहाँ पे नीचे एक्स माइनस वाई, यहाँ पे ऊपर एक्स माइनस वाई कट हो सकता है ना, तो मैं उसको कर देता हूँ कट। ये एक्स माइनस वाई और ये एक्स माइनस वाई कट। आपको चाहिए तो ब्रैकेट में डाल लो अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा है, तो आपको समझेगा कि ये दोनों सेम चीज़ है, सेम चीज़ कट हो जाती है ऊपर नीचे। What is x plus y into x plus y, same term getting multiplied by same term, तो क्या मिलेगा मुझे, x plus y into x plus y हो जाएगा x plus y the whole square. नीचे क्या है अपने पास, नीचे अपने पास एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, ठीक है, ये जो इधर है वही। अब मुझे बी स्क्वायर चाहिए ना, तो बी स्क्वायर अगर मुझे बी निकालना है तो यहाँ पे स्क्वायर रूट लेना पड़ेगा। अभी आप देखो ऊपर भी स्क्वायर है नीचे भी स्क्वायर है, तो अपन क्या करते हैं, अपन ने एक बार पहले भी ऐसा किया था, एक स्क्वायर ब्रैकेट डाल देते हैं बड़ा और ऊपर पूरा स्क्वायर कर देते हैं, ठीक है। तो अंदर क्या बचेगा, ऊपर है एक्स प्लस वाई और नीचे क्या है एक्स वाई, दिख रहा है। या फिर आपको चाहिए तो एक और स्टेप कर लेते हैं इसमें, हम लोग इसको शिफ्ट कर देते हैं। इसको कैसे कर सकते हैं आप लोग, इसको लिख सकते हैं equal to x plus y the whole square upon, ये नीचे देखो एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर है, तो उसको आप ऐसा लिख सकते हो ना, x y the whole square.
लिख सकते हैं ना, X Y the whole square मतलब क्या, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, ठीक है। अब देखो ये पूरे टर्म का स्क्वायर, ये पूरे टर्म का स्क्वायर, तो अपन ने एक ब्रैकेट डाल दिया और पूरे का स्क्वायर एक साथ लिख दिया। अंदर क्या आएगा, एक्स प्लस वाई और एक्स वाई। ये स्क्वायर को अंदर भेजेंगे तो क्या आएगा, ये स्क्वायर इसको भी मिलेगा और ये स्क्वायर इसको भी मिलेगा। देखो ये स्टेप मिलेगा, लेकिन ये लिखने में फायदा क्या है कि राइट साइड में हमारे पास बी स्क्वायर है। अब जब मैं इसका स्क्वायर रूट लूंगा, ठीक है, ये क्या है, ये है अपना बी स्क्वायर ना, ऊपर देखो यहीं से आ रहा है ना बी स्क्वायर, तो मैं इसको लिख सकता हूं, अगर स्क्वायर रूट लूंगा तो क्या आएगा, मैं बोल सकता हूं therefore b is equal to इसका स्क्वायर रूट, राइट, इसका स्क्वायर रूट ये वाले टर्म का क्या है, x plus y upon x y the whole square. तो जब स्क्वायर रूट लेंगे तो ये रूट और ये स्क्वायर कैंसिल है ना, राइट में लिख देंगे taking square root on both sides. तो बचेगा क्या अपने पास, तो अपने पास बचेगा छतरी गायब, बचा सिर्फ x plus y upon x y. यही तो था, बी तो पूछा था उसने हम लोग को, खत्म हो गया। यहाँ पे रीजन लिख लो, taking square root on both sides. आपको चाहिए तो यहाँ पे भी आप ऐसे बता दो, स्क्वायर और उसका लिया स्क्वायर रूट, ठीक है। तो ये स्क्वायर और ये रूट कैंसिल हुआ तो नीचे बी बचा, और यहाँ पे ये स्क्वायर और ये रूट कैंसिल हुआ तो ये बचा, और यही हमारा अननोन था। देखो क्या पूछा था उन्होंने, हमने बी निकाला था, let b be the mean proportional, b का वैल्यू आ गया, तो हम लोग फाइनल आंसर क्या लिखेंगे, ऐसे लिख देंगे final answer, mean proportional of ये दो number x plus y upon x minus y and x square minus y square upon x square y square is क्या था, बी लिया था हमने मीन प्रोपोर्शनल, और बी का वैल्यू हमने निकाला x plus y upon x y. Okay, तो ये हो गया हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन भी। थोड़ा ट्रिकी है ये, इसमें हम लोगों ने क्या b square equal to a c use करके इसको सिंप्लीफाई किया, बट सिंप्लीफाई करके हम लोग ने कोशिश की कि इस साइड भी स्क्वायर आ जाए, क्योंकि हमको बी का वैल्यू चाहिए ना, बी स्क्वायर का वैल्यू नहीं चाहिए। तो अगर इधर बी स्क्वायर की जगह बी चाहिए तो स्क्वायर रूट लेना पड़ेगा, और यहाँ पे भी स्क्वायर रूट लेंगे तो कैंसिल होना चाहिए पूरा, ठीक है। अगर डायरेक्टली इसका स्क्वायर रूट लेते ना तो कैंसिल नहीं होता कुछ, बट हमने यहाँ पे भी ऐसे कर दिया कि एक पूरा ब्रैकेट स्क्वायर आ जाए ताकि उस स्क्वायर के साथ ये छतरी कैंसिल हो जाए और सिर्फ अंदर का जो माल है वो बचे। ओके, कर लो कॉपी नोटबुक में फटाफट से, डन।
तो बच्चों यहाँ पे ये लेक्चर खत्म करते हैं। आज के लेक्चर में मैंने आपको ये first, second, third, fourth, fifth में भी ये first, second, third and sixth, all six questions करा दिए। एंड इसी के साथ हमारा Practice Set 4.5 यहाँ पे खत्म और ये चैप्टर भी यहाँ पे खत्म हो रहा है। तो हम लोगों ने Ratio and Proportion के पांचों प्रैक्टिस सेट ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं। ये पूरा Practice Set 4.5 कंटिन्यूड Proportion पे था। कंटिन्यूड Proportion मतलब अगर A B C continued Proportion में है तो A upon B is equal to B upon C. देखो बी और बी सेम आएगा, कंटिन्यू होगा। और इसमें से हमको क्या रिश्ता मिलता है, B into B B square is equal to A C, ये क्रॉस मल्टीप्लाई करके, ठीक है। ये और ये यूज करके सारे सम्स को सॉल्व किया, बाकी इसमें कोई एक्स्ट्रा दिमाग नहीं लगाया। बट जो बाकी चैप्टर्स के कॉन्सेप्ट्स है ना, इक्वेशन कैसे सॉल्व करना, एक्सपांशन कैसे करना, जो एट्थ स्टैंडर्ड में सीखा था, वो सब यूज किया हुआ है। ओके, वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर करें ताकि उनको भी कंटिन्यूड Proportion अच्छे से समझ में आ जाए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्यों वेट कर रहे हो, कर लो सब्सक्राइब। जिन्होंने कर दिया सब्सक्राइब उनको थैंक यू। बेल आइकन पर भी क्लिक कर दो ताकि जैसे ही मैं इसका नेक्स्ट चैप्टर अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन आए और आप वो इंपॉर्टेंट लेक्चर मिस ना करें। कमेंट्स में मुझे जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और ये तीन क्वेश्चन सॉल्व करने का एक और मेथड है, उसको के मेथड बोलते हैं। अगर आपको चाहिए तो मैं वो भी आपको सिखा सकता हूँ, पर अगर आपको स्कूल में सिखा रहे हैं तो ही बोलना, तो मैं उसका वीडियो एक अलग से अपलोड कर दूंगा। ठीक है, thank you so much for watching this video.